नमस्कार दोस्तों, मैं सौरभ और आप देख रहे हो SS Crick Fantasy. इस वीडियो के थ्रू मैं आपको मैच से रिलेटेड हर एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देने की पूरा कोशिश करूंगा, जिसके मदद से आप एक बेहतरीन फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन बनाने में कामयाब होंगे। After toss, pitch report, playing eleven, कुछ फर्दर अपडेट, ये सभी मैं आपको telegram channel पर इन्फॉर्म करता हूँ। इसके अलावा स्मॉल लीग का टीम एंड कौन सा प्लेयर आज आपका ट्रम्प पिक हो सकता है, ये सभी मैं आपको telegram channel पर इन्फॉर्म करता हूँ। इसीलिए telegram channel के साथ जुड़ना आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है। नीचे डिस्क्रिप्शन पर लिंक है, आप लिंक के थ्रू हमारे साथ telegram channel से जुड़ सकते हो। इस चैनल पर मैं हर रोज़ इंपॉर्टेंट मैच को डिटेल्स एनालाइज करके कवर करता हूँ और स्टैटिकली एंड लॉजिकली प्रेडिक्शन देता हूँ, जिसके मदद से आप ना से स्मॉल लीग ग्रैंड लीग में भी एक अच्छा खासा प्रॉफिट कमा सकते हो। इसीलिए इस चैनल के साथ सब्सक्राइब करके जुड़े रहिएगा। शुरुआत करते हैं टाटा आईपीएल 2023 की थर्टी फोर्थ मैच प्रेडिक्शन, जो खेला जाने वाला है sunrisers Hyderabad और दिल्ली कैपिटल्स के बीच में ट्वेंटी फोर्थ अप्रैल सात बजकर तीस मिनट पर। कहाँ पर? राजीव गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम हैदराबाद पर। आप देख लेते हैं pitch report. Rajiv Gandhi stadium पर जो पिच रहता है ना, वो जनरली बैलेंस सरफेस रहता है। यहाँ पर बैट्समैन, पेसर और स्पिनर सभी को इक्वल सपोर्ट मिलने वाला है, लेकिन स्लाइटली एडवांटेज बैट्समैन को रहने वाला है, इसलिए आप ज़्यादा से ज़्यादा बैट्समैन के ऊपर फोकस कर सकते हो। लेकिन जो इंपॉर्टेंट स्पिनर है और जो, अ, पेसर है, खास करके जो डेथ में बॉलिंग करने आता है, उसको भी आप टीम में ज़रूर पिक कर सकते हो। कुल मिला के आपको यहाँ पर एक बैलेंस विकेट देखने को मिल जाएगा। इंटरनेशनल यहाँ पर दो मैच खेला जा चुका है, जिसमें से दोनों ही बार बैटिंग सेकंड करते हुए टीम ने ओन किया है। फर्स्ट इनिंग्स की एवरेज स्कोर की बात करें तो इंटरनेशनली 196 है, हाईएस्ट स्कोर वेस्ट इंडीज़ के है 207 और ऑस्ट्रेलिया की लोएस्ट स्कोर है 186। डोमेस्टिक का भी रिकॉर्ड है, आप चाहो तो देख सकते हो। आप देख लेते हैं पिछले कुछ मैच का रिकॉर्ड इस वेन्यू के ऊपर। पिछला मैच जो एमआई और हैदराबाद के बीच में खेला गया था, उस मैच में एमआई ने पहले बैटिंग करते हुए 192 किया था, लेकिन हैदराबाद ने वो रन चेज नहीं कर पाया। आप देख सकते हो उस मैच में दोनों इनिंग्स में ऑलमोस्ट 180 प्लस स्कोरिंग हुआ। यहाँ पर 190 हुआ था और यहाँ पर लगभग 180 हुआ था, 178 किया था। वहाँ पर स्पिनर ने 2 विकेट और पेसर ने 10 विकेट चटका दिया। फिर से पंजाब और हैदराबाद के बीच में मैच खेला गया था, उस मैच में थोड़ा लो स्कोर देखने को मिला था क्योंकि बैटिंग ऑर्डर मतलब कोलैप्स कर गया था पंजाब की, इसलिए थोड़ा कम ही स्कोर आपको देखने को मिला था। लेकिन हैदराबाद ने वो रन आसानी से चेज कर दिया था। उस मैच में टोटल पेसर ने 6 विकेट और स्पिनर ने 5 विकेट चटका। राजस्थान और हैदराबाद के बीच में जो मैच खेला गया था, उस मैच में राजस्थान ने पहले बैटिंग करते हुए 203 मार दिया, लेकिन हैदराबाद ने वो रन चेज नहीं कर पाया, 131 किया था सिर्फ। और उस मैच में पेसर ने टोटल 8 विकेट चटका और स्पिनर ने 5 विकेट चटका। मतलब अगर बैट्समैन खुद से कुछ गलती ना करे तो पहले इनिंग्स में आपको 180 प्लस इजीली रन देखने को मिल जाएगा और सेकेंड इनिंग्स में भी आपको लगभग 180 प्लस रन देखने को मिल जाएगा, अगर बैट्समैन खुद से कुछ गलती ना करे तो। आप देख लेते हैं हैदराबाद और डीसी के बीच पे हेड टू हेड रिकॉर्ड। यहाँ पर आपको कुछ खास कंक्लूजन नहीं देखने को मिलेगा, फिलहाल आप चाहो तो देख सकते हो और स्क्रीनशॉट ले सकते हो। आप देख लेते हैं हैदराबाद की possible playing eleven with recent form. Harry Brook के साथ आपको अभिषेक शर्मा को ओपनिंग करते हुए देखने को मिल जाएगा। पिछले मैच में तो अभिषेक शर्मा ही ओपनिंग किया था और जब जब अभिषेक शर्मा ओपनिंग करता है तब तब मतलब ठीक ठाक स्कोरिंग कर लेता है। एक्चुअली ओपनिंग मतलब पावर प्ले का बैट्समैन है, पावर प्ले में थोड़ा उठा उठा कर मारता है, इसलिए पावर प्ले में थोड़ा ज़्यादा मतलब बाउंड्री हो जाता है। हैरी ब्रुक का रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो, एक मैच और इस मैच को छोड़ दीजिए, सारे के सारे मैच में फ्लॉप हो गया और इस मैच में सेंचुरी मार दिया था। पिछले मैच में एटीन किया था। थोड़ा हीट और मिस टाइप का प्लेयर है। आप मैं हैरी ब्रुक के बारे में आगे बताने वाला हूँ कब आप हैरी ब्रुक को ड्रॉप कर सकते हो, कब आप पिक कर सकते हो। कंडीशन वाइज आपको हैरी ब्रुक को पिक करना होगा और ड्रॉप भी करना होगा। राहुल त्रिपाठी का रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो, हैदराबाद की तरफ से क्लासिकल प्लेयर है, लेकिन उस तरीके का क्लास अभी तक तो आईपीएल में नहीं देखने को मिला। सिर्फ एक मैच को छोड़ के यहाँ पर 74 रन किया था, वो भी यही स्टेडियम पर आया था, लेकिन कुछ खास नहीं कर पाया अभी तक। मार्करम का रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो ठीक ठाक है, आपको कुछ ना कुछ पॉइंट देने ही वाला है, तो मार्करम इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। हेनरी क्लासन का भी रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक है, बैटिंग करने का उतना मौका नहीं मिलता है, नंबर पाँच पर बैटिंग करने आता है, लेकिन आपको डिसेंट स्कोर करके दे सकता है। ये भी थोड़ा इनफॉर्म प्लेयर है, एक सेंचुरी भी है इसके नाम। मयंक अग्रवाल को पिछले मैच में नंबर छः पर भेज दिया था, लेकिन एक्चुअली ये नंबर छः और मिडिल ऑर्डर का बैट्समैन नहीं है, ओपनिंग बैट्समैन है, इसको ओपनिंग में ही खिलाना चाहिए था। देखते हैं क्या होता है, अगर मयंक अग्रवाल फिर से मिडिल ऑर्डर में आता है तब आप मयंक अग्रवाल को ड्रॉप कर सकते हो। और इसका फॉर्म भी कुछ ठीक ठाक नहीं है, उसको देखते हुए इसको अप एंड डाउन कर रहे हैं टीम। सो देखते हैं क्या होता है। मुझे लगता है इस मैच में मयंक अग्रवाल को शायद मौका भी नहीं मिलेगा खेलने का, क्योंकि कोई और प्लेयर खेल सकता है। देखते हैं क्या होता है। मार्कस जॉनसन का रिसेंट फॉर्म काफ़ी शानदार है, सिर्फ पिछले मैच को छोड़ दीजिए क्योंकि पिछले मैच में बहुत धुलाई कर दिया था जॉनसन का, और उस मैच को छोड़ के आप देख सकते हो सारे के सारे मैच में दो दो तीन तीन करके विकेट चटकाया। इनफॉर्म प्लेयर है, इसको ड्रॉप करने का गलती मत कीजिए। सुंदर का रिसेंट फॉर्म काफ़ी बेकार चल रहा है, बहुत ही बेकार आईपीएल चल रहा है इसका। एक्चुअली सुंदर हर मैच में विकेट चटकाता है, लेकिन आप देख सकते हो इस साल आईपीएल में सुंदर के नाम कोई भी विकेट नहीं है और बैटिंग से भी ऑलमोस्ट फ्लॉप हो गया। बैटिंग से अक्सर ये बीस तीस रन करके देता है और एक आधा विकेट भी झटका लेता है, लेकिन इस साल आईपीएल बहुत ही ख़राब गया इसका। भुवनेश्वर कुमार का रिसेंट फॉर्म देख सकते हो ठीक ठाक है, एक एक करके विकेट छटकाया और थोड़ा इकोनॉमिकल बॉलिंग भी कर लेता है। आप सभी लोग जानते हो भूमि को। मयंक मार्कंडे का रिसेंट फॉर्म काफ़ी शानदार है, आप देख सकते हो सिर्फ एक मैच को छोड़ के हर मैच में दो दो करके विकेट चटकाया और एक मैच में तो चार विकेट भी चटका दिया, इसलिए मयंक मार्कंडे बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। उमरान मलिक का रिसेंट फॉर्म देख सकते हो, ठीक ठाक फॉर्म है। इस मैच में विकेट लेस गया था, मतलब पिछले मैच में विकेट लेस गया था, लेकिन ऑलमोस्ट सारे के सारे मैच में एक दो करके विकेट चटकाता है। ओपनिंग बॉलर की बात करें, भुवनेश्वर कुमार के साथ आपको मार्को जॉनसन को देखने को मिल जाएगा। डेथ में उमरान मलिक के साथ भुवनेश्वर कुमार को आपको देखने को मिल जाएगा। अगर नटराजन खेलते हैं तो मास्टर पिक होने वाला है। नटराजन डेथ में बॉलिंग करने आएगा और नटराजन के बारे में मैं आपको आगे डिस्कस करने वाला हूँ। अगर ये खेलता है तो मास्टर पिक होने वाले है, आज आपका ट्रंप पिक हो सकता है अगर ये खेलते हैं तो। इसी तरीके से कुछ और प्लेयर का भी नाम है, आप चाहो तो देख सकते हो। आप देख लेते हैं दिल्ली की possible playing eleven with recent form. David Warner के साथ आपको पृथ्वी शॉ को ओपनिंग करते हुए देखने को मिल जाएगा। डेविड वार्नर का रिसेंट फॉर्म काफ़ी शानदार है, आप देख सकते हो। ऑलमोस्ट सारे के सारे मैच में स्कोरिंग किया है, हालांकि स्ट्राइक रेट बहुत ही कम है, लेकिन स्कोर करके देगा आपको पक्का, क्योंकि थोड़ा जिम्मेदारी के साथ, मतलब थोड़ा स्ट्राइक रोटेट करते हुए, इनिंग्स को बिल्ड करते हुए स्कोरिंग करता है, क्योंकि इसके पास और कोई बल्लेबाज नहीं है उस तरीके का फॉर्म में नहीं है, सिर्फ वार्नर है। और लास्ट में अक्षर पटेल थोड़ा हिटिंग कर लेता है और बीच बीच में कभी कभार मनीष पांडे चल जाता है, बीस तीस करके देता है, और कभी कभार मार्श भी, अभी तक तो मार्श से कोई रन नहीं देखने को मिला। फिलहाल आप वार्नर को टीम में ज़रूर पिक करना। पृथ्वी शॉ का रिसेंट फॉर्म काफ़ी बेकार है, आप देख सकते हो, बहुत ही बेकार फॉर्म में अभी जा रहा है। मिचेल मार्श का रिसेंट फॉर्म देख सकते हो, बैटिंग से तो कुछ खास नहीं किया अभी तक, सिंगल डिजिट पर ही स्कोरिंग आया और एक मैच में तो डाक पर आउट हो गया था, लेकिन कभी भी आपको बॉलिंग से विकेट चटकाते हुए दे सकता है, क्योंकि जो बैट्समैन है ना अपोनेंट टीम का, वो मिचेल मार्श को हिटिंग करने जाता है, इसको टारगेट करता है और हिटिंग करने चक्कर में कभी कभार मिस हिट भी जब होता है तब भी विकेट मिलने का भी संभावना होता है। बॉल में कुछ खास नहीं था, लेकिन बैट्समैन की गलती से वजह से इसको विकेट मिल जाता है। सो मिचेल मार्श को आप ज़रूर टीम में पिक करना। सॉल्ट का रिसेंट फॉर्म देख सकते हो, ठीक ठाक है, पिछले मैच में पाँच रन किया था, लेकिन आप सॉल्ट को चाहो तो टीम में पिक कर सकते हो, विकेट कीपर सेक्शन से आपको देखने को मिल जाएगा। मोनिश पांडे का रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक है, पिछले मैच में ट्वेंटी वन किया था और उससे पिछले मैच में फिफ्टी किया था। लगभग आईपीएल में मनीष पांडे का रिकॉर्ड ठीक ठाक रहता है, आप चाहो तो मनीष पांडे को पिक कर सकते हो। अक्षर पटेल का रिसेंट फॉर्म काफ़ी शानदार है, बैटिंग से नहीं तो बॉलिंग से, बॉलिंग से नहीं तो बैटिंग से आपको कहीं ना कहीं से पॉइंट देने ही वाला है, इसलिए अक्षर पटेल बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक आज होने वाला है। अमान खान का रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो कुछ खास नहीं है। ललित यादव का भी रिसेंट फॉर्म कुछ खास नहीं है, एक मैच पे एक विकेट चटका है, लेकिन सारे के सारे मैच में ऑलमोस्ट विकेट ले जाता है और ये थोड़ा इकोनॉमिकल बॉलिंग करता है। अक्सर बैट्समैन इसको मतलब ज़्यादा शॉट नहीं लगाता है और अगर बैट्समैन शॉट नहीं लगाएगा तब विकेट भी नहीं मिलने वाला है, मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ। मुकेश कुमार का रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो, बहुत ही अंडर रेटेड प्लेयर है, लेकिन ये आपको विकेट चटका के दे सकते हैं। आप देख सकते हो पिछले तीन मैच में पाँच विकेट चटका दिया, हर मैच में विकेट चटकाता है। हालांकि पहले दो मैच में विकेट ले गया था, लेकिन अब लैट पकड़ चुका है और मुकेश कुमार अभी डेथ में भी बॉलिंग करने आता है। नोकिया का रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो, कई मैच से विकेट ले जा रहा है, लेकिन पिछले मैच में दो विकेट चटका दिया, इसलिए नोकिया भी इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। कुलदीप का रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो, सारे के सारे मैच में ऑलमोस्ट विकेट चटका है, एक मैच में विकेट ले गया था, लेकिन सारे के सारे मैच में एक दो करके विकेट चटकाता है।
ओपनिंग बॉलर की बात करें नोकिया के साथ आपको मुकेश कुमार को देखने को मिल जाएगा और डेथ में यही दोनों आ सकता है। इम्पैक्ट प्लेयर के थ्रू ईशांत शर्मा आ सकता है। अगर ईशांत शर्मा खेलता है तो आपको मतलब पावर प्ले में बॉलिंग करते हुए देखने को मिल जाएगा और एक ओवर डेथ में भी लेके आ सकता है। चेतन साकरिया भी अगर खेलता है तो इसका भी रिकॉर्ड है, आप देख सकते हो। अगर खालिल खेलते हैं तो मास्टर पिक होने वाला है, क्योंकि खालिल विकेट टेकिंग बॉलर है। एक मैच का परफॉर्मेंस देख के खालिल को ड्रॉप कर दिया। खालिल बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेयर है, क्यों इसको खिला नहीं रहा है मुझे पता नहीं है। आप देख लेते हैं प्लेयर बैटल। मैं हमेशा बोलता हूँ जो लोग स्मॉल लीग खेलते हो उन लोग प्लेयर बैटल मत देखिए, क्योंकि आप कंफ्यूज हो जाओगे। फिलहाल जो लोग ग्रैंड लीग खेलते हो उन लोग देख सकते हो और स्क्रीनशॉट ले सकते हो। आप देख लेते हैं टुडे की फैक्टर। खालिल अहमद का रिकॉर्ड देख लीजिए, इस वेन्यू के ऊपर चार मैच में दस विकेट। इसलिए मैं आपको बार बार बोल रहा था खालिल अहमद अगर खेलते हैं तो मास्टर पिक होने वाला है, क्योंकि ये विकेट चटकाता है, विकेट टेकिंग बॉलर है। एक मैच में सिर्फ विकेट नहीं मिला, वो जसपाल और बटलर ने बहुत धुलाई कर दिया था, उसके बाद इसको मौका ही नहीं देता। और मयंक मार्कंडे का रिकॉर्ड देख लीजिए, इस वेन्यू के बाद तीन मैच में आठ विकेट है, बहुत इंपॉर्टेंट पिक आज होने वाला है। मार्करम का रिकॉर्ड देख लीजिए, वाइल बैटिंग फर्स्ट 26 की एवरेज और स्ट्राइक रेट 130 है, लेकिन वाइल चेजिंग 48 की एवरेज और स्ट्राइक रेट भी थोड़ा बढ़ जाता है 141। इसलिए मार्करम चेजिंग में बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। हैरी ब्रुक का देखिए, वाइल बैटिंग फर्स्ट 49 की एवरेज और स्ट्राइक रेट 186, लेकिन चेजिंग में एकदम से घट जाता है एवरेज 24 और स्ट्राइक रेट देखिए सिर्फ 117। इसीलिए हैरी ब्रुक का पिक करना जब हैदराबाद की टीम पहले बैटिंग करे उस कंडीशन में आप हैरी ब्रुक को पिक करना। मैं आपको पहले ही बोला था कंडीशन वाइज अब हैरी ब्रुक को रोटेट कर सकते हो, ये आपको एक तरफा मैच ओन भी करके दे सकते हैं और हरा के भी दे सकते हैं। तो हैरी ब्रुक का कब पिक करना, जब हैदराबाद की टीम पहले बैटिंग करे तब उस कंडीशन में आप हैरी ब्रुक को पिक कर सकते हो। मयंक अग्रवाल का रिकॉर्ड देख लीजिए, डीसी के खिलाफ बारह मैच में 358 रन और 99 हाईएस्ट। लेकिन अग्रवाल का फॉर्म अभी कुछ ठीक ठाक नहीं चल रहा है, उसको देखते हुए मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप अग्रवाल को ड्रॉप कर सकते हो, आप ग्रैंड लीग में पिक कर सकते हो। वार्नर का रिकॉर्ड देख लीजिए, अगेंस्ट हैदराबाद तीन मैच में 100 रन और 92 हाईएस्ट, मतलब एक मैच में 92 किया था, उसको छोड़ के दो मैच में कुछ खास नहीं किया। सो ये रिकॉर्ड थोड़ा कंक्लूसिव लगा मुझे। मुस्ताफिजुर रहमान का देख, रिकॉर्ड देख लीजिए, हैदराबाद के खिलाफ चार मैच में आठ विकेट है, अगर फीस खेलते हैं तो मस्ट पिक होने वाला है। और वार्नर का रिकॉर्ड देख लीजिए, इस साल आईपीएल में काफ़ी शानदार है, आप देख सकते हो। ऑरेंज कैप के लिस्ट में शायद तीन नंबर पर है। मयंक मार्कंडे का रिकॉर्ड देख लीजिए, इस साल आईपीएल में चार मैच में आठ विकेट चटका दिया और इस वेन्यू के ऊपर भी रिकॉर्ड काफ़ी शानदार है, तो मार्कंडे बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। आप देख लेते हैं fantasy team. Wicket keeper section से आपको हेनरी क्लासन को देखने को मिल जाएगा और सॉल्ट को देखने को मिल जाएगा। फिलहाल इन दोनों में से किसी एक को पिक कर सकते हो, जिसका टीम पहले बैटिंग करे उस टीम से आप विकेट कीपर को पिक कर लेना। अगर हैदराबाद की टीम पहले बैटिंग करे तब आप क्लासन को पिक कर सकते हो, और अगर डीसी की टीम पहले बैटिंग करे तब उस कंडीशन में आप सॉल्ट को पिक कर सकते हो। फिलहाल मैं क्लासन के साथ ही जा रहा हूँ। बैटिंग सेक्शन से वार्नर मास्टर पिक होने वाला है। अग्रवाल को आप ग्रैंड लीग में ट्राई करना। त्रिपाठी को आप पिक कर सकते हो, क्लासिकल बैट्समैन है, लेकिन आपको बोला था एक मैच को छोड़ के इस इस साल आईपीएल में उस तरीके का क्लास अभी तक तो देखने को नहीं मिला, लेकिन ये भी बड़ा प्लेयर है, कभी भी आपको बड़ा स्कोर मार के दे सकते हैं। अगर हैदराबाद की टीम चेजिंग करे तब उस कंडीशन में आप त्रिपाठी को पिक कर सकते हो। अगर हैदराबाद की टीम पहले बैटिंग करे तब उस कंडीशन में आप ब्रूक को पिक कर सकते हो, क्योंकि मैं आपको दिखाता Brook while batting first 49 के एवरेज रहता है और स्ट्राइक रेट भी 181, इसलिए ब्रूक वाइल बैटिंग फर्स्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट। और जब हैदराबाद की टीम चेजिंग करे तब उस कंडीशन में आप त्रिपाठी को पिक कर सकते हो। हम पांडे को पिक कर सकते हो। अक्सर मुनीष पांडे ठीक ठाक खेल लेता है आईपीएल में और पिछला मैच में भी ठीक ठाक किया था, और जितना भी मौका मिलता है सिर्फ एक मैच को छोड़ के सारे के सारे मैच में डिसेंट स्कोरिंग किया। सो उसको देखते हुए मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप मनीष पांडे को ज़रूर पिक कर सकते हो। इसका सिलेक्शन परसेंटेज भी काफ़ी कम है। फिलहाल मैं इसको ड्रॉप करते हुए चलता हूँ। अक्षर पटेल बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। मास को आप ज़रूर पिक करना, क्योंकि बैटिंग और बॉलिंग दोनों से आपको पॉइंट देने वाला है, खास करके बॉलिंग से, क्योंकि ओपोनेंट का जो टीम है मिचेल मार्श को टारगेट करने वाला है। जब मिस हिट भी होगा तब मार्श को विकेट मिलने वाला है, इसलिए मार्श बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। मार्करम बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। मार्को जॉनसन का रिसेंट फॉर्म काफ़ी शानदार है, उसको देखते हुए मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप जॉनसन को ज़रूर पिक करना। सिर्फ पिछले मैच में थोड़ा धुलाई हो गया था। नोकिया का रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक है और ये भी विकेट टेकिंग बॉलर है, हालांकि दो तीन मैच से विकेट लेस जा रहा है, लेकिन पिछले मैच में दो विकेट चटका दिया और इंपॉर्टेंट बॉलर है। कुलदीप का रिसेंट फॉर्म काफ़ी शानदार है, उसको देखते हुए मैं आपको सजेस्ट करूंगा कुलदीप को ज़रूर पिक करना। आप उमरान मलिक को पिक कर सकते हो, खास करके हैदराबाद की टीम अगर पहले बॉलिंग करे तब उस कंडीशन में आप उमरान मलिक को ज़रूर पिक करना। अगर मुस्ताफिजुर खेलते हैं तो आंख बंद करके इसको पिक कर लेना। ये भी विकेट टेकिंग बॉलर है, आईपीएल में इसका रिकॉर्ड काफ़ी शानदार है, हालांकि इंटरनेशनल में अभी कुछ ठीक ठाक नहीं चल रहा है, लेकिन आईपीएल में अक्सर ठीक ठाक कर लेता है और इस टीम के खिलाफ रिकॉर्ड काफ़ी शानदार है। भूमि को भी आप पिक कर सकते हो, खास करके ग्रैंड लीग में। मार्कंडे बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है, क्योंकि आपको दिखा था मैं इस फिल्म के ऊपर रिकॉर्ड काफ़ी शानदार है और रिसेंट फॉर्म भी काफ़ी शानदार है, उसको देखते हुए मैं आपको सजेस्ट करूंगा मार्कंडे को पिक कर सकते हो। ईशांत शर्मा को भी आप पिक कर सकते हो, खास करके ग्रैंड लीग में। मुकेश कुमार अंडररेटेड बॉलर है, सिलेक्शन परसेंटेज आप देख लीजिए सिर्फ सात परसेंट है, लेकिन मैं आपको मुकेश कुमार के बारे में पहले बता चुका हूँ। डेथ में बॉलिंग करने आएगा और विकेट टेकिंग बॉलर है। पिछले तीन मैच में पाँच विकेट चटका दिया, हर मैच में विकेट चटकाता है। आप देख लेते हैं captain vice captain. Captain vice captain की अगर बात करें तो आप वार्नर को कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो, अक्षर पटेल को आप कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो और मार्करम को भी आप कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो। वीडियो अच्छा लगा और इन्फॉर्मेटिव लगा तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा।